आज इस योग प्रशिक्षन शीवर के समापन समारों में उपस्तित मंचा आसीन हमारे मुख्याति थी प्रशिक्षन शीवर के समारे मुख्याति थी प्रशिक्षन शीवर के समारे मुख्याति थी टॉक्टर हिमांशु पांडे जी तथा एसिस्टेंट रेजिस्टर प्रमोच सर जी संकाय अध्याषगण, विबाग अध्याषगण, अधिकारीगण, करमचारीगण और चात्र एवं चात्राओं आप सभी का इस कार्य करम में हादिक अभिनंदन हमारे यहां किसी भी कार्य को करने से पहले मंगल कामना करने की प्रमपरा रही है तो आज हम मंगल चरिन के साथ इस कार्य करम को आगे बराएंगे तो मैं हमारे चात्राओं से निवे दिन करता हूँ कि वे मंच पर आए और मंगल कामना करें सेहनाए ववतू सेहनो भुनक्तू सेह वियं करवा वहे तेजस्विना वदी तमस्तू मावीद विशा वहे ओम शांती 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 दन्यवाद इसके बाद मैं हमारे कुल सचीव टॉक्टर सुनीता चंदराजी से निवे दिन करता हूँ कि वे मंच पर आए और अथितियों के स्वागत में चंद शब्द कहें धन्यवाद विटा करुना की प्रतिमूर्ती और विश्व स्वांती तथा सद्भाव की मिसाल परंपावन चौदे चौदमे दलाई लामा एवं भारत के यशश्वी तथा दूर दर्शी प्रतम प्रधान मंत्री पंडिश जौहलाल नहरूजी की आशिर्वाद से बोट भरतिय दर्शन ग्यान विज्ञान तथा कला के संरक्षन एव विकास के उदेश से बुद्ध के प्रतम धर्म चक्र परिवर्तन की स्थली सारनात में लगबख 55 अरश पूर निर्मित इस केंद्रिय उच्छ सिक्षन संस्थान में कि आत्से बीद में आप को सभी का स्वागत करती हूं अ else मैं सबसे सभ्वांप्रथम प्रफेसर राजरा राम इस अधरमद được में क्या काऊं मैं ने एक वार सि're비 किया और सर ने इतनी ऐसे मौसम में भी तनिक भी देर नी लगाई और उन्होंने हा कह दिया इसके लिए मैं सर किस किन शब्दों से आपका शुक्रियादा करूं मेर इसका इसान है अपका मेरे उपर कि आपने बेचु में मुझे मालूम है इस समय वीची साब ने बहुत इंप कि अपती महडे जो कभी भी किसी भी तरह कि निवेधन मैं करती हूं या किसी भी काम के लिए मैं उनसे कोई भी अन्रोद करती हूं कभी ना नहीं करते और बच्चों से समंदित इस छोटे से गयाधरिंग को भी आपने आने की सहमती दी सर इसके लिए आपका भी बहुत-ब करते हुए बहुत दिल से खुशी हो रही है क्योंकि आप लोगों ने 15 दिन हमारे संस्थान में उस अतिशा भावन में आप लोगों की रोज की में रोज रोज की जो प्रसिक्शन की बाते होती थी वो सुना करती थी जिसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहूंगी हमारे जो स सब्सक्राइब को सारा सारा क्रेडिट उनी को जाता है वो ना होते तो आज हम इस दिन यहां बैठ करके इस तरह से इस समारों में बड़े बड़े गुरुजन लोगों के अशिरवाद से जो संपन करने जा रहे हैं वो ना हो पाता तो तेन सिंग जी का स्वागत आपी का का कर्म हैं लेकिन आपको मैं जरूर स्वागत करती हूं मैं सागत करती हूं मैं सागत करती हूं मंच में बैठे वे हमारे उपकल साचिव जी को हमारे एसिस्टन रेजिस्टरार है सुशील जी है सब लोग जो ने टाइम निकाल करके इस कारे करम को सफल बनाने की सोची है और कि अवीय हैं उन सबका मैं स्वागत करती हूं धिन्नेवाद जिसके बाद जैसे कि आप सब कुब रता है कि हमारे सांस्तान में अंत्र राष्टी योग दिवस को 2015 मनाया जा रहा है तो मैं चाहूँगा कि रहा है जियार सर्थ करता हूं कि धियार सर्थ कि वे नुट पर आए और इस योग दिवस को हम जो मनारे इसके इतिहास पर कुछ परकाश डालें मंचा सीन परम आदर्निय प्रोफेसर वंचुक दोर्जे नेगी जी कुलपती केंद्री उचित तिब्बती सिक्षा संस्थान आज के मुख तिदी शद्धे प्रोफेसर राजा राम शुकली जी संस्थान की कुलसची महद्या डॉक्टर सुनीता चंद्रा मेडम यहां पे संस प्री चात्रिम चात्राम जैसा की विदित है कि योग सिर्फ सारीरिक या मानसिक स्वास्त के लिए जरूरी नहीं है योग से हमें आध्यात्मिक शक्ती भी मिलती है और केंद्री उच तिब्बती सिक्षा संस्थान देश की प्रक्ति के लिए अपने रोल को प्रेजंट करन के लिए जो अध्यात्मिक शक्ती या अध्यात्मिक के फ्रिस्तार के लिए अपने देश की प्रक्ति के लिए क्रिट संकल्प है इस संस्था में इंटरनेशनल योगा डे अंतराश्टी योग दिवस ही नहीं उससे पहले से ही योग और ध्यान पे बहुत जोड दिया जाता है और इसको सुरू से यहां के गुरुजन और चात शात्राएं इसको अपने वहवार में लाई हुए हैं परन्तु आपचारिक तोर पे जब अंतराश्टी योग दिवस की घोशणा हुई 11 दिसंबर 2014 को United Nation ने कहा कि 21 जून को आगे से 21 जून को हमेशा अंतराश्टी योग दिवस मनाय जाएगा तो 2015 से 21 जून से यह संस्थान कृत संकल्प है और 2015 से ही इस तरह के आयोजन योग पे आयोजन होते आये हैं विगत वर्सों में हम लोग ने कुछ कोलेबरेशन भी किये जैसे इंटर इंवस्टी सेंटर फॉर योगिक साइंसेज बैंगलूरू है वहा अजोजन किया योग का वेबिनार कराया और योग कराया और हम धन्यवाद देते हैं इंटर इंटर इंवस्टी सेंटर फॉर योगिक साइंसेज बैंगलूरू को भी कि उन्होंने हम से कॉलेबरेट करके और फाइनेशल एसिस्टेंस दिया पिछले बार उन्होंने एक सिपोटेंसेशर इंस्ट्रक्टर ढटयर कराय्त प्रैयूजन रखा अपितू 15 दिन का इन्होंने प्राआयूजन रखा कि हम 15 दिन सभी अपने नहितर शातबार स्यवाद में ईवाद सभी योग उपाया को जोग सिखाएंगे का इक्रम का आयोजन किया योग का आयोजन किया तो इसके लिए मैं आपको बधाई देता हूं और आगे के का इक्रम के लिए ये 15 दिन जो थे उसमें कैसे कैसे योग हुए क्या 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 क्राइक्रम हुए उसके लिए मैं डॉक्टर तेंजिंग सेमफिन जी को अमंत्रित करत कि वो आए और अपने विचार रखें धन्यवार। कर्मचरी गन और चातर चातरा हूं। आज मैं आपकी सामने यहां पर यह उपस्तित हूं कि जो अभी हमारा जो दो आज़र तेईस एकाइस जून अंतरास्टी योग दिवस के एक परकार के रिपोर्ट के तौर आपकी समक्ष उपस्तित हुआ हूं। जिसे की जिसे अंतरास् कि यह ज्या जा रहा है और इस साल हमने अंतरा से य इंदर दिन का जो योक जो लंबा योक शिवर का जो था उसमें कुल मिला कि 31상 में यहां पर गी लिया था वो था पंधर से लेकर तीस तक और इसमें से सुभेश ने एक से लेकर साथ बचे तक उसमें थे हमारा स्टूरेंस जो चातर चातराओं थे वो आते थे और उसमें प्रिशिक्जन के लिए वहां पर साहब आगी होते थे फिर उसके बाद जो साथ पंदर से लेके आठ पंदर तक जो वो जो बैस था वो स्टाफ करमचारी गन और उनके जो बच्चे बच्चियां पंदर दिन का जो यो शिविर था उसमें कुल मिला के एक टिस जन्नों ने साहब आगी के लिए थे और उसमें से जो प्रूष्ट थे वो तेरा लोग थे और जो मेलेद थे वो बारा लोग थे और बिक्चु जो थे वो छे लोग थे अब जैसे हम स्टाफ में माना जाए तो स्वार डिपार्ट्मेंट से चार लोग आयोए थे जिस्ट आ ओफिस से दो लोग में सा वगिलिया था एड्मिस्टेशन वान से एक लोग, मली मिडिया से दो लोग और जो स्टाफ का जो करमेचरी के जो बच्चे जो है उग मिलाके छे लोग ते यह रहा हमारा करमेचरी का एक संख्या जितना आई वे थे इसके बाद जह हम सेकंड बेश्चे थे साथ से लेके आर्थ तक तो उसमें जो बच्चे जो आई हुए थे ओकूल मिला के सोला थे उसमें से सोरी पसे नो लोग थे फिलोसोफी से चार लोग थे और पी एच्जी सुडेंस तिन लोग थे तो इस जितना भी जो हम अंतरा से योग दिवस जो मानाए गए हैं बिना कुल पदी जी और कुल सरजीब की साहतिकी बिना ये कभी भी संबब नहीं हो सकते थे तो भविश्यम भी एक अपेक्ष्य रखते हुए कि ऐसे ही सपोर्ट मिलता रहे इसके अपेक्ष्य के साथ अपनी मानिनी कुलपती प्रोफसर वांचु दोजे नेगी जी हमारे मुक्यातिती को परहम पारिक खता शोल और ठंगा के साथ स्वागत करें क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं और हमारे चीफ गेस्ट का इंट्रडेक्शन नहीं हुआ है आप सब बिलकुल जानना चाहेंगे इंस्पायर होना चाहेंगे इतनी बड़ी परस्नालिटी से जो आपके बीच में बैठी है और मैंने गुस्ताकी की बीच में आकर के बताने के लिए सरका इंट्रडेक्शन प्रोफेसर आजा राम शोक्रीजी का जन्नम रामनगर में 6 जून 1966 को हुआ वर्तमान समय में बीच्चु के वैदिक दर्शन विभाग संस्कुत विद्या धर्म विज्यान संकाई के प्रोफेसर के रूप में कारे रत है पिछले तीन साल तो हम सब सर बहुत गौरवानवित हैं कि आप हमें हमारे बच्चों को आशिरवात देने हाँ आए हैं करें अब इसके बात में हमारे मुख्यादिति मान्यनी प्रोफिसर राजा राम शुगला जी से निवेदिन करता हूं कि मैं इस मंच को संबोधित करें सदाशिवसमारंभाम शंकराचार्यमध्यमाम अस्मदाचार्यपरियन्ताम वंदे गुरुपरंपराम सर्वपर्थम सर्वविद्य अधिश्ठात्री मा सरस्वती के चरणों में अपनी प्रणतियर्पित करता हूं इस तपोभुमी के अधिश्ठात्र देवता के स्वृति को प्रणाम करते हुए प्रमस्मानिय गुल्पति महोदे भिक्षुबरंद पुल्सचिव बहोदे एवं अन्यान्य महानुभाव जो अत्यन्त आत्मी हैं इस पवित्र संस्था के साथ मेरा व्यक्तिकत संबन्द भूत वर्षों से है अनेक आउसरों पर यहां आना होता है शास्त्री चर्चा हो या अन्य भी कोई आयोजन हो यहां आनेक आउसर मिलता है सभी आत्मी हैं जब भी परमपावन जी का आगेहां आगवन होता है परमपावन जी को शास्त्र चर्चा बहुत ही प्रिय है वो विद्वानों को बैठा करके शास्त्र चर्चा करते हैं और उन सभी आउसरों पर मुझे भी आने का आउसर मिला ऐसे विश्यों पर जहां पर बहुत दर्शन और भारती नियाय दर्शन के मध्य समवाद हो सकता है वो यह नाम भी वो समवाद देते थे डायलॉक डायलॉक बिट्विन बुद्धिस्ट और इंडियन वेदिक लॉजिक ऐसा कुछ भी डायलॉक शब्द का प्रयोग अक्सर करते हैं उस समवाद में भी मुझे आने का आवसर मिला अनेट ऐसे आवसर हुए जहां पर इस संस्था के साथ हमारी सहभागिता हुई इसलिए अपने घर में आने के लिए किसी प्रकार के भी अवचारिक था कि आवशकता नहीं थी जैसे ही कुल सची महोदया का फोन गया मैंने हां कह दी क्योंकि यह आना इश्ट होता है अवसर की प्रतिक्षा होती है मैं इस परिवार को इस विश्विद्याले परिवार को साधुवाद देना चाहता हूं मैं अभिनन्दन भी करना चाहता हूं प्रत्यक्ष रूप से कि इस विश्विद्याले को प्रत्म प्रवेश में ही नैक ने अत्यन्त उच्च श्रेणी प्रदान की और मुझे प्रश्रिक्षा में यह विश्विध्याले आगे बढ़ता रहेगा। विगत 15 दिनों से यहां पर योग प्रशिक्षन का कारिक्रम चल रहा है। योग योग असनों की विभिन क्रियाओं का यहां प्रशिक्षन कराया गया। और मुझे बताया गया कि चात्रों के साथ साथ अध्यापकों और करमचारियों ने भी यहां प्रवेश लिया। इसमें सभागिता लिये। यहां अत्यनत उत्साह जनक और प्रसंदता का विशे है कि पूरा परिवार इसमें सनलगन रहा। और यही योग शब्द की सार्थकता है। योग मतलब जुणना। किसी रूप में जुणना, शारिरिक रूप से, वैचारिक रूप से, मानसिक रूप से, आध्यात्निक रूप से, किसी ने किसी रूप में हम एक दूसरे सब जब जुडते जाते हैं। तो यह योग शब्द की सार्थकता होती है, यह जुडाओ, एक विशेश प्रकार का जुडाओ है, यह ऐसा जुडाओ है जिसमें आत्मियता तो होती है, लेकिन आसकती नहीं होती है, कुर्वन नेवेह कर्माणी, कुर्वन नेवेह कर्म करते हुए हम योग करते रहें, योगस्थक कुरु कर्माणी संगम त्यक्त्वा धनन जया, ऐसा भगवत गीता में योग की स्थिती बताएगी, योग करे हम कर्म में अपने आपको जोड लें, लेकिन संगम त्यक्त्वा आ सकती न करें उसके फल के परती आ सकती न करें उसमें ममत तो न लाएं किन्त कर्म करते रहें तभी योग की स्थिति को हम प्राप्त कर सकते हैं कर्म से विरक्ति नहीं होनी चाहिए योग का लक्षन बगवत गीता में कहा गया है योगहा कर्मस कोशलम बहुत प्रसिद्ध है कर्म में कुशलता ही योग है ऐसा सामान ने अर्थ माना जाता है लेकिन मैं एक अलग व्याख्या इसकी करता हूँ थोड़ा विपरणाम करके कर्मस योगहा कोशलम हम कर्म में अपने आपको लगा दें जो कर्म हमारे लिए निर्धारित किया गया है जैसे मैं अध्यापक हूँ अध्यापन कर्म के लिए मेनी निक्ति हुई है मैं उस कार में लगा रहूँ अपने आपको उस कार में लगा दूँ यही कुशलता है यही स्किल है कर्म में अपने आपको लगा देना और इससे जो विरत होता है वो हो अकुशल माना जाता है वो हो स्रेष्ठ नहीं माना जाता है अध्याबक पद पर नियुक्त होकर अध्याबन कारे न करकर करके दूसरे-दूसरे कारे करना जात्र हो करके प्रवेश लेना किन्तु अध्यन न करकरके दूसरे दूसरे कारे करना कर्मचारी का वेतन लेकरके कारेले में आना और दूसरे कारे करना दिये हुए कारे को न करना यह कर्मस अयोग है अपने आपको कर्म से विरत करना निर्धारित कर्म से अलग करना यह अकुशलता है यही अकुशल है और भगवत गीता इसी को व्याख्याइद करती है कि जब हम कर्म में अपने आपको युक्त कर लेते हैं तो यही हमारी कुशलता माने जाती है यही कुशल है इस चीज को हमें शीखना होगा जब हम कर्म में लगे रहेंगे तभी हम स्रेश्ठ माने जाएगे निर्धारित कर्म में अकर्म निश्क्रिय व्यक्ति कभी भी नहीं रह सकता है हम अध्याबन नहीं करेंगे क्यों सोयंगा ऐसा होता नहीं फिर हमारा खाली दिमाग शैतानी करेगा इसलिए निश्क्रिय होना तो संभवी नएं लिकिन कर्म में लगने का आर्त होता है निर्धारित कर्म में लगना जिसके लिए आप नियुक्त हैं उस कारे में लगना यही करमसु योगा है और यही कोशल है यही योगशास्त्र शिखाता है हम जो आसन अभी सीख रहे हैं वो तो एक सामान्य प्रारम्वेक चीज है वास्तविक योग में प्रवेश करने का मार्ग है आसन से पहले भी दो चरण है यम और नियम यम और नियम में जब हम अधिकार प्राप्त कर लेते हैं सिधता प्राप्त कर लेते हैं तभी हम आसन के अधिकारी होते हैं आसन में प्रवेश करने का हक हमें मिलता है किन्त आसन भी हमें केवल शारीरिक स्वास्त देता है ऐसा नहीं सोचना चाहिए आजकल जो योग के ना पर दुकाने खोली जा रही हैं व्यापार हो रहा है केवल सारे रिक सोष्थो बनाने के लिए योग का नाम दिया जा रहा है और कुछ व्यायाम एक्सरसाइस करा दी जा रही है इस तरह की संस्थाएं चाहे वो काशी हिंदु विश्विद्या ले हो संपुर्डानन विश्व इनकी स्थापना ही इसलिए हुई है कि हमारे शास्त्रों का जो वास्तरिक सरूप है वह समाज के सामने आये विश्व के सामने आये महामना ने महामना पंडित मदन मोहन मालवी जी ने जब काशी हिंदु विश्विद्या ले की स्थापना की थी तो उनका एक मात्र लक्ष था कि यहां से शिक्षित चात्र केवल विद्वान बन कर ना निकले, केवल कुशल बन करके निकले, वह एक मनुष्य बन कर निकले, और मनुष्य तभी बन सकता है जब वह भारती संस्कृति के वास्तविक सरूप को समझे और दूसरों को समझा सके, इसलिए हमारे शास्त्रक जितने भी आप लोग ने आसन यहां सीखे होंगे, ओ सारे आसन प्रकृति से प्राप्ति किये, भुजंग आसन, प्रकृति से मिला, ताडासन, विक्षासन, सब नाम वही है, प्रकृति से प्राप्त होने वाले विक्षा, यह आसन है, प्रकृति जितनी स्वस्थ रहती है, अ वातसल्य प्रकृति हमारे साथ करती है, तो हम भी प्रकृति की तरह स्वस्थ होंगे, प्रकृति की तरह हरे भरे होंगे, प्रकृति की तरह स्वाभाविक रूप से, स्वतन्तर रूप से विचरन कर सकेंगे, इसलिए इन सभी आसनों को नाम और काम दोनों प्रकृति से प्र जितने भी आसन है अब उन चीजों को हमारे रिशियों ने प्रकृति के आचरण को देख करके और उन आचरण के द्वारा प्रकृति को अत्वा प्रकृति में जी रहे जंत्वों को जो स्वास्थ प्राप्त हो रहा था शारिक अत्वा मानसिक उस स्वास्थ का रूपी पर नाम को देख करके इन आसनों का अविश्कार किया है। जिशियों ने इस तरह से नहीं कुछ स्वास्ते इनका हो जाए कुछ शरीर बलिष्ट हो जाए इस तरह से नहीं एक बहुत बड़ा अनुसंधान किया रिसर्च किया यह हमारी जो प्राचीन रिसर्च मेथडलाजी जिसकी हम लोग चर्चा करते हैं कि शास्त्रकारों ने बहुत कुछ पहले ही अनुसंधान कर दिया और एक क्यों अनुसंधान नहीं किया है एक रिसर्च मेथडलाजी डबलब की है आज पास्चात विचारक लोग को करते हैं कि यह से श्मेथडलाली नाम का एक शास्त्रा हमने अभी अभी विक्सत किया है कुछ वर्षों पूर ऐसा नहीं है हमारे हजारों हजारों शास्त्रकारों ने वह अनुसंधान किया जीवित अनुसंधान किया और उस अनुसंधान का फल देखते हुए आविशकारों आविशकार किये और उस आविशकार का फल हम लोग आ इस तरह से हमारे जो रिशियों ने जिस रूप में उन आसनों का की प्रस्तुति की और उसका उबदेश किया वह वास्तविक सरूप समाच के सामने आये इस तरह के संस्थानों की आवश्चता है नहीं तो काम होई रहा है आप चार पांच जार कहीं दीजे पंदरह दिन अच् यूग सिखा देंगे आप वहां सीखने के वाद आप सेम इंस्ट्रक्टर बन जाएंगे और अच्छा बिजनिस चल रहा है और मैं यह भी कह सकता हूँ कि जो लोग इसको प्रफेशन के रूप में अपनाना चाहते हैं वह भी इस विद्या को शीकार करें लेकिन मेरी अपनी एक अकना एक निवेदन होगा कि जब भी इस विश्विद्याले का चात्र योग को प्रफेशन के रूप में स्विकार करता है एक व्यवसाय के रूप में स्विकार करता है और एक अध्यापक बनता है तो वह वास्तविक और शास्त्री सुरूप सिखाए, भले ही दो चार रुपया कम मिलेगा, लेकिन धीरे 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 हमें recognition मिलेगी, लोग समझना सुरू कर देंगे, आज देखें जब विदेशों में यहां से आधा सिखे हुए लोग जाते हैं, उनकी हसी होती है, क्य है, वे लोग अध्यन से और उनसंदान से जान चुके हैं, हमारे लोग जब आधा सीख करके वहां सिखाने जाते हैं, तो उनका उपहास होता है, इस उपहास से हम बजें, या तो जाएं ना, जाएं तो पूरा परिपक को होकर जाएं, किसी भी प्रश्नका उत्तर देने के लिए हम तयार होकर जाएं, और हम अगर बहर कहीं जा रहे हैं, तो लगे की एक भारती प्रशिक्षक यहां आया हुआ है, भारती प्रशिक्षक का होने का मतलब की वास्तविक शास्त्र के सुरूप को प्रदर्शित कर सके, भारती संस्कृती और सभ्यता को प्रस्तुत कर स कि उन्होंने इस प्रकार की संस्थाएं भारत में कई जगह पर स्थापित की है और जहां तक योग शास्त्र का पुश्ण है बाउध शास्त्र में तो योग शास्त्र का बहुत विवेच बड़ा व्यापक विवेचन है केवाद आप विवश्चना को ही देख लिजे किपना गहन चिंतन और ध्यान धारणा समाधि तक पहुंचाने की जो विवस्था उसमें दी गई है उसका भी अगर हम मनुसंधान करें तो निश्चित रूप से हम अपने आत्मिक विखास को और उसके साथ साथ समश्टि के विखास को समधाय समाज के विखास को समाज के अभित्थ और सदो कर सकेंगे बाव देश समाधि परियंते जाना हो चित्त की एकांट दता करने तक जाना हो इसलिए इसका समवन्ध चित्त से जाजा दिया गया है एकी रिशी पतंज लिетр ए उन्होंने तीन तीन शास्त्रों का प्रणैन किया और प्रद्णैन किया। आइरवेध शा शुचिता पवित्रता एक कामन एक सामान्य धर्म है कि हम तीन वस्तों को पवित्र करने के लिए तीन वस्तों को निरमल बनाने के लिए हम तीन शास्त्रों का प्रणेन कर रहे हैं तो योग शास्त्र का जो उन्होंने प्रणेन किया है वो चित्त को शुद्ध करने के लिए योगेन चित्तस्य व्याकर्ण का प्रणेन किया है हमारी वानी को शुद्ध करने के लिए पदेन वाचाम मलम शरीरस्यच वैद्य के न शरीर के मल को दूर करने के लिए वैद्यक श सरसारो कि ने तो यह सारी क्निय अंच halिन मलिन खोता हमारी वानी मन होती यदि व्याकणशडरोernा ठाली दूष्षित होती हम गलत शब्दों प्र्योक करऊप अगर वैज्द्यक नहोता कि आज प裂र शरीर दूष्षित होता हम पत्या-पत्य न जानते आहार न जानते कि शुद्ध आहर क्या है अशुद्ध आहर क्या है हम कुछ भी खा लेते इसलिए आयरुवेद शास्त्र का निर्मान किया गया लेकिन अंततो गत्वा हमें चित्त शुद्धी की अपेक्षा है इसलिए उन्होंने योग शास्त्र का निर्मान किया अन्य था हम वो कर रहा है दूसरे की सीमा में प्रवेश करने का प्रयास कर रहा है अपनी सीमा से उसे संतोष नहीं है वो हमारे देश में प्रवेश करने की कोशिश करता है किसी दूसरे के पर अपना बल का प्रयोग करने की कोशिश करता है यह उसका चित्त का मालिन्य है हमारे भारती संस्कृति में यह कहीं भी नहीं है कि हम दूसरे के सत्त पर दृष्टी रखें हमारे अभुपरिशदिक हमारा वैदिक शिक्षन तो तेन त्यक्तेन बुझी था है हम त्यागपूर भोजन करना चाहते हैं अगर हमारे पास दो रोटी है तो एक रोटी आतिति के लिए रखना चाहते हैं यह हमारी संस्कृति है इस संस्कृति का वास्तविक श्रूब जिस देश ने जिस व्यक्ति ने जिस राष्टरने नहीं समझा वह इस प्रवाब प्रकार की प्रविद्ति में लगा हुआ है वह दूसरे पर आक्रमन करता है दूसरे का चीनना चारता यह चित्त का मालिन्य है इस चित्त के मालिन्य को दूर करने के लिए यम से ले करके समाधि परियंत आठ चरणों में चित्त शुद्ध की प्रक्रिया बताई गई है और आसन उसमें से एक चरण है तृती चरण है उसको बीच ओ बीच एक स्थान दिया गया है कि यहां तक अर्यन्त जाना है तभी हमारी चित्त शुद्योंगी चित्त की एकाग्रता होगी चित्त का विक्षोग नहीं होगा इस तरह से ऐसे आसनों का यहां प्रशिक्षन दिया गया और पूरा परिवार यहां लगा हुआ था यह ऐसा सीजन है जहां पर चारों तर्व योग योग सुनाई दे रहा है और इस प्रकार की हरियाली में हमने तो काशी इंदु विश्विद्याले में भी एक मेहना ऐसा चलाया एक पहन्दर दिन का सूरी नमस्कार का रिशाला और पंदर दिन का प्रोटोकाल का समग्द्र योग का रिशाला और ऐसे पेड़ों के नीचे खुले म कराया पुष्च में आप लोग भी खुले में कराया बहुत ग्रिनरी है आपकी हाँ उसका और अधिक महत तो होता है जब वनस्पतियों के गंध अंदर जाती है वो हौली हौली वायू अंदर जाती है चिडियों की चहकान अंदर जाती है पत्तों के आपस में टकराने की ज यहां बने और काशी हिंदुई श्विद्याले का जो भी सहकार इसमें होगा हमें प्रसन्नता होगी हम दोनों संस्थाएं मिल करके भारती शास्त्र संपदा को बढ़ाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं अभी मालवी भवन में विगत तीन महस्त से शास्त्रार्थ काशी की जो शास्त्रार्थ परंपरा है उसके प्रशिक्षन और उसके प्रदर्शन का कार्य आरहम कर दिया गया है प्रतिमास छात्रों की एक शास्त्रार्थ गोश्टी होती है लगबग साथ सत्तर चात्र मुझे अपेक्षा नहीं थी विश्वास नहीं था कि इतना इतनी सफलता मिलेगी लेकिन साथ सत्तर चात्र एकटा हुए व्याकरण नियायम इमाम सौर वेदान पर उन्होंने शर्चा की भरपूर समय हम देते हैं उन्हें प्रतिमास पांच छात्रों का चैन करते हैं वे अपना प्रस्तुदी करते हैं पूर्वत्तर प्रक्षा होता है आपने आपको भालू में ही है वो और फिर उसका प्रचार प्रसार होता है उन्हें हम कुछ पुरस्क्रदी करते हैं कि हम आपके साथ मिल करके एक बार किया था संपुर्णान में रहते हुए एक डायलाग बिट्विन बुद्धिस्ट मंग्स और ट्रेडिशनल सांस्कृत पंडिट्स करके, आपका जो करनाटका में एक्षे ब्रांच है, वहां से भी कुछ विद्वानों को मुला जाए था, आप भी से हम थे, और तत्कालीन कुल्पती महोंदे एवं प्रफिसर है उसे अंगलिजि इत्वा हिंदी में आपके खुलपती महोंदे अनुवाद कर रहे थे, पिर हमारे विद्वान, वेधिक जवानाटस में रख रहे थे, उसमें हम लोग प्रस्ट कर रहे थे इस तरह से द्विभाशी त्रिभाशी रखते हुए वो एक शास्त्रार्थ हुआ था उसका डॉक्मेंडेशन भी हुआ है आपके पास कहीं होगा आवश्य इस तरह की एक और योजना हम अगर काशिय इंदुग श्विध्याले में कर सके आपके सहयोग से तो हमें बहुत प्र सनता होगी इस प्रकार का समवाद कि वो समवाद चाहते थे प्रतीची प्राची के बीच में भी समवाद चाहते थे प्रतीची के बीच में भी समवाद चाहते थे और प्रतीची के बीच में भी समवाद चाहते थे इसलिए आप जानते हैं कि काशिय हिंद विश्य इद्या का आध्यान करने के लिए भी एक निकाइ도 है और अध्यादुनिक विद्धियाओं के भी निक पढ़ाने के लिए संकाय और विभाग रखेंगे हैं विश्व में कोई भी ऐसी विद्धिया नहीं है जो का शी इंदु पढ़ा ही जा रही है तो वो दृष्ट महामना की कि वो समवाद चाहते थे कि एक तरब modern scientist and technologist sit together और इधर हमारे सास्तरकार पड़नित बैठे एक समवाद बने और काशी हिंद विश्य विद्याले एक platform के रूप में आए जहां पर वो समवाद करें और समवाद का प्रतिफलन विश्य को दिशा निर्देश करें क्योंकि आप अन्भो करते होंगे कि जो विशुद्ध technology है शुद्ध जिसमें शास्तर का संपोशन नहीं है वह अधिकांश तहा मुझे कहना नहीं चाहिए अधिकांश तहा अनर्थ करती है जनकल्यान के लिए आत्मसरक्षा के लिए हम शस्तरों का निर्मान करते हैं लेकिन उसका प्रयोग हम कहां करते हैं दूसरों को का दमन करने के लिए करते हैं अगर यही इनी शस्तरों के निर्मान करते समय हमारे और उसका प्रयोग करते समय हमारी भारती चिंतन परंपरा को भी अध्यन किया गया होता वैदिक उबनिशेदों का भी अध्यन किया गया होता तो निश्चित रूप से हम यह समझ सकते थे कि आर्तत्राणायवश्यस्त्रम नप्रहर्तुमनागसी कितने हजारों वर्श पूर हमारे प्रिश्चियों ने कह यह जो शस्त्र आप लेकर चल रहे हो, चाहे आप सिपाही हो या राजा हो या कुछ भी हो, यह जो शस्त्र लेने के लिए कर चल रहे हो, वो हो दुर्बलों की रक्षा करने के लिए है, दूसरों पर प्रहार करने के लिए नहीं है, अपना बल दिखाने के लिए नहीं है, राज्यका विस्तार अनावश्यक रूप से करना चाता था, उसको युद्ध से विरत किया, उसको सनमार्ग में लगाया, सनातन पथ पर लगाया, इसका यही कारण था कि उसे शास्त्री बोध नहीं था, उसमें बल था, पराक्रम था, शस्त्र विद्याएं थी, लेकिन वह अ इंतन की इस समय, हमारे विश्व को बहुत आवश्यक्ता है, और इस यह सनस्थान, इस कार में अगरगामी होगा, यह मुझे पूरा विश्वास है, और बहुत से इसी कारें हैं, जो इस सनस्थान के द्वारा हो रहे हैं, माननी कुल्पती महोते, बहुत बड़े विद्वा होते हुए भी इतनी उधारता के साथ चले आते हैं, और मिलते हैं, बात करते हैं, आपका ऐसा ही अनुग्रह आगे भी बना रहे हैं, वेडम चंद्रा तो हमारे अथ्यन्त आत्मी हैं, हमारे विश्विध्याले से आई हुए और इनके अनुभों का आप लोग को बहुत ला हुए भी अपने मूल को संरक्षित रखते हुए जुड़े, इस पर बहुत ध्यान देना होगा, कहीं हम ऐसा ना लगे कि हम पिछड रहे हैं, हम अलग थलग हैं, ऐसा ना लगे, लेकिन साथ ही अभी ध्यान देना हैं, कि हम जिस वजह से हैं, जो हमारा मूल है, उसको त्या हमारा प्रयास होना चाहिए, आपने मुझे अफसर दिया, इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद, आप सब का देना चाहता हूँ, मानिकुल पती मोदे, मानिकुल सची मोदे और अन्य जो लोग हैं, पुना-पुना सब को धन्यवाद, घह दिल से गुर जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपमें रमें योग की परिवाशा, योग-अलक्षन, और योग का क्या लाव होता है और योग का सत उपयोग केसे किया जाना चाहिए और आज योग का दुरी उपयोग केसे हो रहा है इस पर हमें आपका अपना महत्पून उचार प्रस्तुत किया और हम सब को लाम अनुद किया है अब इसके बाद में इस योग परस्टिक्शन में बाग लेने वाले हमारे जो क अबस्तूत करें, तो सबसे पहले में चातर में सबसे पहले में श्री लड़म जी से अनुरोद करता हूं कि वो मंझ पर आये और अनुब प्रस्तूत करें. A very warm and pleasant afternoon to our today's chief guest, Professor Rajaram Shuklaji, Honorable Vice Chancellor Sir, Registered Ma'am, respected teachers, students, and esteemed audience. Today I'm here to share my experiences from the 15 days of the yoga course that was conducted here. Every session we performed yoga in three different positions, that is standing position, pro-line or abdominal position, and long sitting position. We have learned many asans, to name a few. Arth Machendra Asana, Arth Pavan Mukta Asana, Arth Kati Chakra Asana, Situ Bandha Sarva Asana, or Bridge Pose, Utkata Asana, Bhajan Asana, Vid Bhadra Asana, etc. Practicing asan might feel just like stretching or bending the body, but the asans encourages us to bring the body under control, to go deeper into the poses. Thus, it helps to increase our mental focus. Surya Namaskar comprises 12 steps, which we practice for warm-up before performing the rest of the asans. Undoubtedly, every single yoga course has its own benefits and can do wonders for our healthy lifestyles. Yes, we all are aware that yoga is not only twisting or hurting the breath. It's a way of living or way of life that aims towards a healthy mind in a healthy body. At the end of every session, we practice Shava Asana, which is so relaxing. It is practiced by lying down and relaxing our whole body, giving us a space to stay in stillness and silence. It is needless to point out that yoga needs to be practiced with some rules and regulations. So, we are highly privileged that we have an extraordinary and dedicated yoga instructor, Dr. Tenzin Jan Phan La, who corrects all our postures. In fact, we are really impressed by his sincerity, as he handles every participant so nicely with his patience, calm nature, and no inhibits. According to our Tibetan language, Jan Phan means parahitia parkalian, meaning philanthropy, which is absolutely perfect for him. So, once again, I take this opportunity to extend our deepest thanks and respect to our yoga instructor, Dr. Tenzin Jan Phan La for his sincerity, dedication, and tireless effort towards our well-being. A big salute to you, sir. You are irreplaceable. In the end, I am also thankful to the administration for providing us with all the wonderful opportunities and making this course successful by providing us all the basic and needful facilities. Overall, it was a vibrant, colorful, energetic, thoughtful, and satisfactory course. Thank you. Thank you so much. Daniyawad Srin La Adunji. I am sure that I am an servant of the child of the child of the child that she comes to the mind and says to. And Choice of the love and life. Manchah Srin. As the father of the child of Tumpa and the mother of the child of Tumpa and the mother of Tumpa. महोदे जी, कुल सचीब महोदे जी, उपकुल पती महोदे जी, और अन्य अजापक ब्रिंद, करमचारी ब्रिंद, और इस शिवर में भाग लेने वाले पती भागी, और दूर दरार जगाउं से आये हुए अन्य अतिति गंड, मैं आप सभी को सबसे पहले मेरा जूले वा नम करना चाहता हूं, और जब हमारा इस शिवर का समापन के चरण में था, तो हमारे जो इंस्ट्रक्टर जी थे, उन्हों ने हमें कहा कि आप मैंसे कुछ लोगों को अन्य वब शेर करना पड़ेगा, तो उसमें से सभी एक दूसरे को उंगली करे थे, तो अन्तिता मुझे ही अन्य वब साजा करें ऐसा मुझे एक आफसर मिला, इसके लिए भी मैं आफसर प्रदान करने वालों कसा से पहले दन्यावाद करना चाहूंगा, तो हमने जब मैं अपने जो विधियाती जीवन के जो अन्तिम जो अचारे के उसमें था, तब तक मेरा कभी ध्यान नहीं कि हमें अपने शरीर, जैसे कि हम अपने मन को जो अच्छा करने के लिए विवाशना बगएर करते थे, तो अपने तन को भी स्वच रखने के लिए हमें योग इतियादी करना चाहिए, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं जीम जोइन कर लूँ, तो कुछ दिन पहले ये हमारे इस अ कि अपने सान के तवार एक नोटिस चारी किया गया था कि आप लोगों को एक शिवर का आयोजन किया चाहेगा, जो भी बच्चे इस में जो है भाग लेना चाहे तो बाग ली सकते हैं, तो मैंने सोचा कि यही शायद मेरे एक अच्छा एक मौका मिला है, तो इस अवसर को न कि अपको आप लोगों से बता एंजा हूं तो सबसे पहले सूर्य नमसकार जिसके वारे में मैं काफी पहले से सुनते आया हूं कि सूर्य नमसकार होता है, लेकिन मैं उसको जो है अपने अनुवब के साथ उसे बारा दिन तक रता रहा उसके बड़ अर्द मचंदर आसन और अर्द पवन्मुक्त आसन, पुरून पवन्मुक्त आसन, नोका आसन, सेतु बंडा आसन करके अनिक प्रकर के आपन बाकर के और भी आसन किये थे, उस में से जो सबसे अच्छा मुझे लगा था कि बीच मेरा रज होता है, वहीं जो है मेरा पृए आसन रहा से जो है उसके पतांजली जी ने जो योग नात आंग बताई गे हैं, जिसमें यम नियम आसन, प्रनायम प्रत्याहार, धरणा धियान, समाधे, अस्टो अंगानी करके जो बताई गा है, योग के आत आंग होते हैं, तो योग करते समाए मुझे जो है मूल रूप मैं जो बहुत जी आन्यव है और छोड़ना है क्योंकि कभी कभी जो है मैं अभी भी अच्छी तरह से स्ट्रेशिंग बगारा नहीं कर बाता हूं उसमें जो हम लोग सांस को लेकर जो छोड़ते हैं उसमाई जो है सांस का कितना महतव होते हुआ हमें पता चलता है इस आप जो अपने सांस पर द्यान कर अपता है उसमें इसमें घो जो है ठाली जो कहा कि है उसमें द्धियान केंध एकाग्रता एक जुए वच्छ कि उन्यizon गात एथ जो कि हमारे अब जागाते है तो हमारे गना जीमेना मैंने पीछ इस शिवर में हमारे कुलपती महोदे, कुलसची महोदेया जी, आप लोग सब इन जो हमें एक ऐसा आफसर ब्रदान किया उसके लिए आप सभी को मैं हार्दिक आवार प्राकर करता हूं और हमारे इंस्ट्रक्टर जी का भी दन्यावाद ब्रदान करता हूं और सभी को दन्या प्राद में करमचारी से शिरी दिपांकर तरिपाठी जी से निमेदें करता हूं कि और मंच पर आए और आपना अनुभव प्रास्तट करें ओम सहनाववतु सहनवभुनक्तु सहवीर्यम करवावः तेजस विनावधी तमस्तु माविद्विशावः माविद्विशावः प्रफेसर नेगी जी हमारे बीच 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 अपस्थित और संपुर्णनन संस्कृत विश्व द्याले के पूर्व कुल्पती प्रफेसर राजाराम शुकल होदे हमारी कुल्स अच्छिव ड़्टर चंद्रा और हमारे उपकुल सचिव ड़्टर हिमाशु पांडे एवं हमारे सभी सहयोगी गण चात्र चात्राएं और हमारे स्टाफ मेंबर्स के बच्चे हमारे बच्चे आज इस कारेकरम में मुझे विगत पंद्रह दिनों से जारी योग प्रशिक्षन शिवर में अनुभव साजा करने के लिए कुछ शब्द कहने का अवसर प्राप्त हुआ है इस अवसर पर मैं निश्चित रूप से यह कहना चाहूँगा और उलेक करना चाहूँगा कि योग, ध्यान, विपश्यना, साधना, आसन, इत्यादी शब्दों से तो हम लोग काफी समय से बच्च्पन से ही परिचित रहे हैं, जुड़े रहे हैं किन्तु अभ्यास के रूप में करने का अवसर कभी प्राप्त नहीं हुआ, ना कोई विशेश जानकारी प्राप्त हुई यद्यपी बाद में आगे चलकर हमारे बीच टीवी के माध्धिम से बाबा राम देव और कुछ अन्य आचारेों की ओर से इस पर काफी स्ट्रेस दिया गया, बढ़ हवा दिया गया और विभिन ने चैनलों पर इसका टेलिकास शुरू हुआ जिससे आम जंटा के बीच में योग साधना या योग आसन को लेकर के एक अवेरनेस पहला लेकिन सबसे बड़ा योगदान हमारे प्रधान मंत्री जी नरेंद्र मोधी जी का रहा जिनोंने अपने आने के साथ ही दो हजार चौदे में योग को जन जन तक पहुंचाने का बीड़ा उठाया और उसी के योग दिवस के रूप में 21 जून को मनाया जाने लगा जिस जिस पर हम सभी को गर्व है कि हमारे भारत की परमपरा को हमारे भारत के ग्यान को विश्वर स्तर पर एक रिक रिक अगनिशन प्राप्त हुआ उसी के साथ ये भी मुझे एक सवभाग्य है कि 2014 से ही जब से हमारे हाँ प्रशिक्शन शिवर चले हैं लगबग हर शिवर में मैं रहा हूं और निश्चित रूप से पहली बार ही रहने के बाद ऐसा लगा कि ये शिवर एक मास नहीं या 15 दिन ही नहीं बलकि आगी भी चलत शिवर शिवर शुरू हुआ क्योंकि हम लोग अपने कारिके क्षेत्र में इतने व्यस्त रह जाते हैं और हमारा चिंतन का तरीका भी सिर्फ कारिक्शेत्र ही हो जाता है घर में रहते हैं तब भी आफिस की बाते हैं और आफिस में रहते हैं तो रहती ही है इसके साथ साथ कि देर तक रहना सुबह कभी देर से उठना तो यह जो पूरे जीवन का जो रोजमर्रा की जो गती है वो सुनिष्चित नहीं हो पाती अनुशासन बद्ध नहीं हो पाती जिससे कि वो हमारा ओवराल हमारे जो हमारे कार्यों को करने का जो तरीका है उस पर असर डालती है और इतना अच्छी तरीके से हम शायद इसको संपन्न कर सकते होते वो नहीं कर पाते हैं तो जब इस तरह का प्रेशन शीवर मिलता है तो एक तो सबसे बड़ा की वो अनुशासन मिलने लगता है जिससे कि हम प्रात्यकाल समय से उठकर के उस समय उपस्तित हो जाए और इतना कर करने मात्र से ही एक विश्वास जागरित होता है कि हम कर सकते हैं तो वो जो समय का पाबंदी और उसके साथ जब हम उन आसनों को करते हैं तो उससे निश्यत रूप से लाब होता है हमारे सनाय उतंतर पर बहुत अच्छा असर पड़ता है और दिन भर के लिए ऐसा लगता ह है कि ज्यादा फिटनेस मैसुस हो हुए है ज्यादा पर ताजा मैसुस करते हैं ऑक्सिजिन का लिवर शरी में अच्छा रहता है ऐसा लगता है नींद की वो समय कम हो जाता है सोने का ऐसा लगता है कि डेर से भी सोने पर जल्दी उठने में परेशानी नहीं मैसूस होती है यह अनेक ऐसे चीजें हैं जो कि करने पर ही पता चलती है जो करेगा उसी को जानकारी मिलेगी या उसका लाव ले सकेगा बिना कि यह उसको सिर्फ शब्दों में कहपाना मुश्किल है तो लेकिन निश्यत रूप से जैसा कि हमारे मुक्य अतिति महोदे ने बताया कि हासन तो एक उसका तीसरा चरण है यदि हम योग की पूरे विधा में जाएं या उस ज्यान की ओर चलें तो निश्यत रूप से एक व्यक्ति के नकेवल आसन मतलब शारिरिक सौष्ठों बल्कि उसका मानसिक चित का भी सौष्ठों अच्छा बढ़ेगा उसके अंदर पॉजिट है यह सब उससे प्राप्ट होगा तो यह बहुत योग के द्वारा हमनों को इन पंद्रह दिनों में प्राप्ट हुआ इसी अवसर पर मुझे लगता है कि हमारे मुझे उल्लेक निश्यत रूप से करना चाहिए हमारे जोग प्रशेक्षक डॉक्टर शेंफिन महोदे का के साथ लगातार रहते हैं बच्चे हो चात्र होयं कर निया कर दिकारी गणुड हो एक-एक व्यक्ति की अधिविधियों पर ध्यान देते हैं और कई गलत कुछ होता है तो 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 आपके लिए बहुत मुशनीवर और दोनों बहिच जहां कि चिए यह शूरू होता था और स तो लगभग लगभग सुबह के तीन घंटे वो सिर्फ इस काम पर देते रहे होंगे पांच बज़े सूड़ जाते होंगे और पहले सूड़ जाते होंगे और तरो ताजा और उत्सास लबरेज तो यह चीज़ देख करके बहुत ही अच्छा लगता है और उसके बाद दिन भ गये थे उस समय हम लोग मिस्किये अब इस वर्षपुना आया और आपने फिर से उस चीज को जारी किया तो बहुत बहुत दिनेवाद आज जिस तरह से आज का जो हमारा अनुभाव रहा उसको भी जरूर शेयर करेंगे जिस तरह से हमारे मुख्या तिति महो देने बता आया जो उनके वचंत थे इस तरह से आ रहे थे, जैसे कि हम अपने रिशी परमपरा से भारती रिशी परमपरा से जुड़ गए हो, तो हमारा एक योग उस रिशी परमपरा से जो बहुत ही अच्छी बताई हैं, इन बातों को suffers हम थोड़ा भी मनन करें थोड़ा भी चिंतन करें तो हमारा जीवन सोदेश्य हो सकता है ज्यादा अच्छी तरह से हम अपने कर्मों को कर सकते हैं लेकिन आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कि आपने इतने सुंदर तरीके से हमारी पूरी ज्ञान राशी को और पूरे आयुर तन्यवाद गुरुजी अब अन्त में में स्वारिकपार डिपार्मेंट से अनुरोगर से अनुरोग करता हूं की वे मंच पर आये और अपना अनुबाव प्रस्तूत करें अन्यवाद नजडित मां रियूर मैंसयं सोफुों से एंधिक dew रिस्तू नियू तरीकेस है सवाप्ट इनुटा रिस्तろうने भ्याद भुर को मैंस फिएम्तिवर मत्यू ऑर्य प्रस्तू इन्यूसेट में इन्यूसू पटीजिश दूर ड्ट था, सट्ट जेशल्यूर ूथ स्टुरेंट तो तुड़े कुछ जैसा कोई छात्रा लोग ने बताया था कुछ एक्सपुरेंस शेर करने के लिए इसे हम लोगे अंदर बेसे कुछ बादी हुआ था तो फिर बुला था कि आपको कटना यह कुछ बहुत साल से योग के साथ चल रहा है तो तो मैंने कुछ नह जैसे विल सौच एक कुंसरिक एक था पादी यूगा तो चलास्फिकेशन वगा बहुत कि एक र्चाफिए कर गया है लेकन जो हमारा मुख एतीज प्रसरा राजराम सार जी ने बहुत आच्छ थारा से एक्सलेंशन किया है तो प्स्ट लोग ने भी चुछ ने कुछ ने ब क्या है? बहुत कोचे ड्डिप अंदर गः मुझेसा अर्श अर्योग कितनी परख़कार की है? इन कुछ बिक्षणी ने पयता है थंप जिए पिताय था एंग कुछ ने भी पयताया था और आफ अचितरा सी ने unGe तो अब मैं सोच रहा होंगी, मेरे केहने के लिए कुछ बजाए नहीं है, लेकिन मैं जरूर कुछ नहीं का है, वो मैं खोच के कुछ नहीं कुछ बाताना चाहते हूं, और हमरा फिजिकल इंस्टेक्टर, सब ने तारिफ किया था, मैं उनको मेरे तरफ से भी तारिफ करना चा मैं पार्ट नहीं जरी नहीं बताया था कि 2014 से हमरा है यह अरए ह्चुट अई जरू हुआ है लेकिन 2014 मैं मैं प्रच्न से था, मैं शायद श्रू नहीं हुआ यह वा था, 2015 मैं और मैं जो लिए और बचलों आवजे से करने हुआ हूाया लेकिन 2016 से में एकंटिनली मैं युच के साथ हां चल रहा हूं and then last year and between the coronavirus हम रुक कर नहें पाया, बहुत मिस्पी हुआ था लेकिन जो अभी जितना भी किया है और बहुत फाइदा चीज और बहुत अच्छा रिजल्च उसमें था, इसलिए मैं बहुत बीजी हूं और भी मैं इसमें जोरने की कोरशिश करे इस आ अपशने तो कि मैंने इस समय भी इस ट्राइम भी मैंने लिया है and then अभी जो भूँत कुछ नहीं कहीं की चुंकि हम लोग को, शेंबेंच ने बहुत कुछ यॉग आखा जो हम लोग को सिखाया था तो उस मेह से हम में में जो है इस साल का नहीं और बहुत साल की पहले से लिए के थोड़ा थोड़ा वेर इंपोर्टन तिंग्स जो वह में शेयर करना चाहते हूं नहीं हम डोगों को एक मेडिटेशन सिका तो ये जो है बहुत अच्छा असानी है और साथ साथ में बहुत फाइदा जैसी है और ये जो है हमारा सुसाइटी में खास करके बनारस में बहुत मरिश्टिया नवर्स डिसोडर ये बहुत है इनके लिए बहुत अच्छा असानी है और दूसरा जो है वाच्छा आसंग ये बहुत आसानी है और लेकिन ये जो फाइदा जो है खोल डेसिस्टिव सिस्टम का इम्रुमेंट कर रहा है और प्लर सब्सक्राइशन के लिए फाइदा बहुत अच्छा है अच्छा आपड़ोमेंट से लेकिए और पोड़ा ओर्गन सिस्टम को भी बहुत वाच्छा फाइदा जेग दे रहा है और खासकर के हम ये जो एन्यल रिपोर्ट जो हैं हमारा देपार्मेंट में दे रहा है और इस में मैंने बहुत जाता इन डाइशिशन में भी है और ख बुलते हैं लेकिन जो पनरास का ठंडा जो है बहुत हीमजल से भी ठंडा है क्योंकि चैंबर में परते परते पाउं के पोड़ा हर्टी दर्थ हो रहा है इतना जो ठंडा जो हमफुल ठंडा है और दूसरा जो है जो इंटरेशेशन प्रॉब्लम जो है अब करमी है सोच के ब बहुत अच्छा फाइडा जीज़स है वच्रासंग यह हम सब ने कहला था एंध्या को डिछ एस्री ने रिलस सेशन परफेशन परफा आद़ेको ठाखर, में तीन परकर है शो आसंग, मंगरा संग ऐन्ट ऑना तो बाला संग आसंग हम लोग इस समय ने किया था कि बहुत सम 2017 में हम लोग बाल आसंग की किया था ये जो रिलाक्सेशन वेट प्राइशन वेट प्राइशन वेट नर्स डिसोर्ट लेट लेट अच्छा फायदा है एंट फुद वान इस पाइनल वॉष यॉगा जो है इसमें भी हम लोग तिन जार प्रकर का है उसमें से मैंने तिन लोगा फाइदा जो लेकी थे वो जो हम सब लोग में कहला था पावन मुक्सातन और नोगा आसंग ये जो दिन है उनलग इसके भी फाइदा बहुत अच्छा इसके बहुत अच्छा फाइदा है उसके लिए बहुत अच्छा फाइदा है हम लोग पैक्टिकल लाइप में लाइनक जरूरी है मैं ये सोचते हूं और फिफ्ट वन इस एप्टोमिनल पॉस्चर जो पॉस्चर हम लोग में अभी छाथ लोग ने कहा कि तीन जार पॉस्च आ और अड चेफ में लौग एप है तो आप्राम जो लेहत कि हम मोग करने वाले में से तीन जार प्रगा कि हम लोग किया तो उसमेश है और नौका असन चो हम लोग प्रोग हैं ओ लोगा जो आफ सिजघ का झेले आफिप्टेट में है उसके लिए भीड ज पाइद उसके लिए भी बटा अच्छा हाई है भी पांस्टिपसिंग लोग अच्छा नस बावड़की्श जो कि अपने भूट कुछ नम ले कि उसमें से हम तरकुन का आसंग कि यह हम लोग इस साल में नहीं ता लास्ट आम में हम लोग गिया था और उतकंट आसंग इस वे भी गया ता यह सब जो फाइदा जो है बहुत अच्छा फाइदा है बेन कुछ खचा का प्सक्राइब करके हम ख शर्रिक नहीं मंसिक जैसे हमरा जो मुख या डिती नहीं पताय था योग जो है एक चुर्णा वर्द का शब होते है योगा इन संस्केट वर्द इस योग का यूग अनि यूनिन दूसर नहीं पाच ज़गा जुड़ना जोड़ना के मतलब क्या जोड़ना है उमरकोष जो लिबरेशन, संग के खुंबंग, ये सब का फाइदा जो अच्छा हो रहा है, तो इसलिए जो हम लोग 15 दिन में होगा करके बूत कोच मिलने वाला कुछ नहीं है, सिर्फ शरी के लिए अच्छा है, लेकिन हम लोग लाइव लोग साथ में चलने से, हम लोग इस जिंदगी के से बच किया और बहुत पुरा जिंदगी में हम लोग का लिबरेशन में का पुरा रिजल्ट बहुत अच्छा है, लास्वन सुरे नमसकार सब का फैवरिट है, तो सुरे नमसकार ट्वल टाइप का योगा जो है, ये पुरा हम लोग खेलने हम लोग साथ-साथ पर ऐसी ख उन लोग खागे लोग ध ग्यार ट्वल टकन उन्स पुरा टो टेजट तो इंसान आवल गोह साथ-स भूट ओरिखिक में लोग तो हमारा शहरिख उन्हार घु साथ-साथ-सारा जोटित से मुख्तं टेमान ट्य। ये नमसकार लोगसु साहन लोग का ऑपका थे और अफनक रिजिस्टर ले कि सबने हम लोग को इतना सवोर दिया है उसके लिए मैं भुट-बहुत तन्यवाद कियाना चाहते हूं और शेंबिन जी को पी इस तरह आप करते रहें और हम लोग को इस तरह का नोलेच फेजिकल मेंडल सब के लिए आप देते रहें और फिर हम लोग के ये योग जो है हम लोग पोरा ये सास्तां में जब तक ये सास्तां रही है तब तक चाल दिये रहे हैं सब लोग स्वास्त रहे हैं नमस्ते, thank you. इसके बाद योग शिवर में बाग लेने वालों को परमान पत्तर बांडा जाएगा इसके लिए में मुख्य अतिति और मानिने कुलपती चीजे निवेदन करता हूं कि वे परमान पत्तर बांडा श्रिंग लादून श्रिंग लादून सुनम वंग मुख्य निमा उजर तैंज नंग मुख्या गमसे वंग तूलमा कुंसांओमो लउसां तोगजे सोनब दोज़े गेम फुन सो कमन नम के फुन सो लावा नुर बुशे रपा बिट्टू सांगे ठीले परेनीता सांगे ठीले उसके बाद अंभी का समरिधी सिंग अराध यपाल रुद्रक्ष रगुरंची तेंजिन पेसंग नदल्ल यारणची झनतला यारणची जआधू धुन वे मस्या थाटज नदल्ल यारणची नदल्ल याद आदू ग्लाणची नदल्ल यारणची आदक्षी पगुद्रक्षी उसके बाद दिपंगर सर, सरोचीज सिंग, आरके मिश्रा, स्टेंजिन तोन योट, चिमी जोगर, निमा संदोकुरूं, माला देवी, युण्टों वाउमु, अब इसके बाद में हमारे सांस्थान परिवार के माने ने, कुल बत्ती प्रोफेसर वांचु दोचिन नेगी जी से निवेतन करता हूं की, वे हमें अशिरवात वानी परदान करें. परम आदर निये, प्रोफेसर स्वाजार राम शुक्रा जी, संस्थान की कुल सिची मैडम सुनीता चंद्रा जी, उटकुल सिची टॉटर इमान शुपान्डे जी तथा सभी प्रतिभागी गन एवन अन्मे कर्मचारी जो यहां पर पदा रहे हैं, उन सब का मैं स्वागत करता हूं. योगा के बारे में हमारे माननी अथिती जी मुख्या थिती बहुत विस्तार से, गंबी वृता पूरवा, आप लोगों के सामने विचार रखा, उससे आगे मेरे पास बहुत कुछ कहने के लिए कुछ नहीं हैं, जैसे कि स्योजग ने कहा कि मुझे आशरवच्चन देना है, तो वास्तब मैं जब मैं योगा की बात करता हूं, तो सामनेता आज योगा शब जो है, बहुत विक्रित हो गया है, जैसे कि मानिए, मुख्यातिती जी ने भी कहा, आसन से ले करके और कुछ जो है प्रनायाम से ले करके दो को जो है एक पौतिक सुख सुधा के रूप में जैसा प्रयोग कर रहे हैं जबकि इसका उदेश है जो है मोक्ष की प्राप्ति करना रहता है यही तो कारण है कि इसके जो है आठ अंग है जब तक हम यम नियम आदी को नहीं समझेंगे तब तक हम जो है वास्तब में जो योग होगा वो योग का सम्यक रूप से हम अनुकरन नहीं कर रहे होंगे ऐसा मेर को लगता है तो इसलिए मैं जब आप लोगों का अनुकर सुन रहा था तो ऐसा लगा कि यदि जब इस संस्तान में योगा का शिवर चल रही हो तो उसके साथ साथ मेरे दरिश्टी से यम नियम आदी जो आद्यात्म से संबंदित है जो चित को बिकरीतियों को रोकने से संबंदित है चित पर भी विचार होना चाहिए यह इसका सबसे महतुबर आज ऐसा लगता है कि यह जो है वेस्ट का इंफुलेंस के चलते है क्योंकि पास चाहते है दर्म या दर्शन में जिस प्रकार के हमारे यहां सनातन में चित जेतना का एक प्रकार से शरीर से स्वतंदर रूप से अस्त वेस्ट में नहीं है वेस्ट तो चित को जो है मातर जो है प्रकार से बायोजिकल स्टफ चैसा मान लेती है इसलिए उनके लिए जो हमारे योग मारशी जी ने जो योग के बारे में कहा है उसका जो है वहां एक प्रकार से प्रयोग जो नहीं होता है इसलिए हम को जो है जब योग की बात करें विशेशकर से भारत यह जो स्कॉलर्स हैं उनको जो जब योग पर बात करना है तो मुख्य रूप से मैं समझता हूँ कि प्रनायाम है आपका दारना है और आपका जो यह समादी आदी अन्य पक्षों पर विशेश रूप से ध्यान देना बहुत जरूरी य अब-टक हम किसी मातपूर इंकाम को करना है हमारा शरीक सम पर दोना चाहिए यदि हमारा शरीक सम नहीं है तो हम अपने महान लक्षे की प्राप्ते नहीं कर सकते हैं टीक उसी परकार हमारा अगर चिद जो निर्मल नहीं चिद जर्शुड नहीए तो हम कोई बहुत बदा म निरोग शरीर का जो उपयोग करेंगे वो जो है मेरे खाल से संसार में एक प्रक्राइब को उत्म करने वाले ही कर सकते हैं इसलिए हमें जो है चित वृती पर भी जो है बहुत दियान देना होगा और फिर जैसे कि हमारे लिए संक्षे में यही कहूंगा जैसे मुक्य आतिती जी ने कहा यो नहीं जूना है जूना क्या है जिस काम को हम कर रहे हैं उसमें आतम साथ एक इकरित होकर के अध्यापक है तो जैसे सर ने कहा अध्यापक है तो अध्यापक का करतब भी क्या है दायतब क्या है जिमेवारी क्या है उसको समझते हुए अगर हम करें अने करम जा लिए नियुक्त हैं जो धाय तब उनके लिए स्वांबा कर गया गया है तो उसके साथ आतम साथ एकेकरित हो करके अगर हम काम करेंगे तो मैं समझता हूँ भ्यक्तिक बेहित होगा ही समाज का ही हित होगा तो इस वर हम लोगों को ज्यादा दियान देना चाहिए यह जो मैं द कहा कि इस योक से इसकी सफ़ाई होती है यह साफ होती है लेकिन लेकिन यह नहीं वताया जाता है कि एकसरसाइस करने से कैसे चित निर्मल होगा कैसे निर्मल चित होगा तो चैसे चित में एकागरता आएगी इन सब चीजों पर मेरे चाहिए जो विचार होना चाहिए अन्य कमा रहे हैं लोगो तो वो उसकी उसका में कारण क्या है कि उसका जो है योग का वास्तविक अर्थ को ना समझने के कारण मेरे ख्याल से ऐसा हुआ लगता है अन्याता योग तो क्या है जोड़ना है जोड़ते समय जब हम देखते हैं तो सेमेंटिक रिलीजन में गौड के हम योग की बात करते हैं तो ये संसार जो है दुख है संसार जो है शन बंकुर है उत्पन वै है संसार जो है प्रतीत सम्थपन है प्रतीत सम्थपन है उस चीज को देखने है उसको आतम साथ करने है उस पथे को जो है अपने साथ जोड़ करके हमारा शरीर भी क्या है शन शन प जिसे कि हम जो है आतम सक्थी के साथ मैं करके हम दुनिया में बहुत ज़्यादा प्राब्लम को हम क्रियेट करें इन सब चीज़ों पर मेरे चाल से ध्यान देना चाहिए ऐसा जासा लगता है तो फ्यूचर में जब योग की शिवरी लगेगी तो उसमें आदियातम पर भी विचार करते हैं भी विशेश लोगों को आम मंतरित करके लेक्चर भी उस पर जो है दिया जाना चाहिए ऐसा जैसा मेरे को महसूस हुआ और उसी के साथ जैसे प्रोफेसर राजाराम जी ने कहा कि आपके वहाँ पर भी एचू में शास्तरात हो रहा है मैं चाहूंगा कि हमारे अध्यापक गन भी वहाँ जाएं उनको देखें और फिर हम समय समय पर उनको भी हम यहाँ पर आमन करेंगे वो भी देखें मिश्चित रूप से डायलोग होना बहुत जरूरी है अन्याता हम काफी दूर कभी और यहाईसा जासे है बहुत लोग लोग केते हैं यह लोग तो शाष्वारी है करके छोड़ देते हैं है और वही बहुत यह समझते हैं यह लोग तो शंद बंकुर है तो उस चीज है कोई लोग्यों दूप है है शाष्वत है ही है क्योंकि हमारा चित अनादी से है हम उसको हम मानते हैं करम भल को मानते हैं और जनम को मानते हैं अगर वो जो है शाष्वत के अंतरकत नहीं आ रहे तो पिर कैसे हम या क्या करें वहीं जब हम अनित्यता की बात करें वो तो प्रेजन हम देख रहे हैं अनु तो काफी दिकत हो रहे हैं हम लोग वही जानते हैं जो हमारे गंधों में लिखा गया है जब कि सांग्षा के जो है अभी साफशा विद्वान जो अनुबवी लोग बैठे हैं मैं चाह रहा था कि उनको भी आमन दिर्ट करके हमारे बच्चों को जो है सांग्षा पर कुछ दिन के जो लेक्चर कराया जाए जिससे कि वो समझ सके तो मैं यही फ्यूचर में यही आशा करूंगा कि आप पुना-पुना हमारे संस्ताने पदरते रहे हैं हम उनका मारक सब्सक्राइब के साथ तो हां जन्बरन को मैं दन्यवाद देने चाहूंगा तो इन्होंने जो है बहुत सुन्दर ढंक से जो है पंदर जिन का शिविर चलाया है ऐसा निरंदर आगे चलते रहे हैं इन शब्दों के साथ पुना मैं रजाराम शास्त्री जी को आप आए और मानने को अ बहुत बहुत दन्यवाद आपने हमें योग शब्द का जो वास्तीव अर्थ है उसके बारे में समझाया और साथ मैं आप ने कहा कि योग का वास्तीव जो अर्थ होता हो चित की जो गृती है उसको रोकने को योका जाता है तो आपको दन्यवाद, इसके बाद मैं हमारे सहंस्थान के एसिस्टेंज रेजिस्टार प्रमुद जी सर से निवेदिन करता हूं कि आप मंच पर आएं और दन्यवाद शप्त कहें मंचासीन तिबती संस्थान के कुलपती, प्रफिसर डबूरी नेगी सर, विश्वित द्याले से आये हुए प्रफिसर राजा रामसुकल सर, हम सभी के बीच जो हम लोगी मारदर्सक कुलपती महोदाय, डॉटर सुनिया चंद्रा मैडम और साथ में डॉटर हिमारशु बांड चुकि मुझे यहां बुलाए गया है धन्यवाद देने के लिए, लेकिन धन्यवाद अगर सीधे ऐसे ही दे दिया जाये तो सायद वो मान नहीं रह पाएगा, अगर हम बात करें जो आज यहां लोगों ने आके और मंच पे जिस तरह से योग के विसे में कहा, अगर मैं प् जो जोड़ा जाए, अगर सब्दार थो देगा, उन्होंने कहा योग, सर ने भी कहा कि एक रित करना है, लेकिन उन्हें एक बात कही, कि केवल वही योग नहीं है, जो केवल आप अपनी जो है कि फिजिकल एपिरेंस या अपने जो सरीर के वस्थाओं को उस धरन से रख ले जो आप कर रहे हैं, वो कारे जो आप कर रहे हैं, सर ने उसको अगर मैं कहूं, मैं बहुत चंद सब्दों में कहूं, तो सर ने कहा कर आप कर रहे हैं, तो एक तरह से आप योग कर रहे हैं, और वो उसी को आगे बढ़ाते हुए ले गए, और उन्हें ने ने कहा कि प्रकृ तो इसी तोर से उन्होंने उस अवस्था को पहचाना होगा समझा होगा तब इतनी बड़ी अवस्था या इतनी बड़ा जो है विशय बना होगा तो सर आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जो आपने बहुत ही सहसब जो में और लोगों को बताया और मुझे लगता है मैं भी कि मुझे जो कर्मयोगी वाला विशय हो ज्यादा अच्छा लग रहा है तो किर्पया जो है अगर हम लोग कर्मयोगी बने तो मैं माल लूगा कि जो है किस जून को जो है आप लोग एक सम्मान दे रहे हैं और संस्थान वी उससे आगे बढ़ेगा आप बाकी योग करते रह है मुद्राओं का योग आप करते रहे हैं लेकिन इसे तो जो कर मिला है उसमें कर्मयोगी बनिए जिससे संस्थान का लाब हो समाज का लाब हो हमारा और आपका लाब हो और अगर मैं ड़ू निन्दी की सरी बात करूं तो जैसा मैं कहता हूँ जिंदा बुद्ध अगले, नियुक Glass, जो लोग ियोत ना को आखता एक शुम्य खोर को रहा थ। गेल, योग ऐसां हमें सॉकी सॉष्छा दम्सक्राइब कर सकता है. वेवा साहरा है तो अगरापको स सत होना होगा और prefersाधना की और जाना होगा तो आप निसे तर्च सहारा ले सकते हैं मैडम में साथ में था था वीच में अपने अनभ़ा को साजया करते हुए भाई यह तीक होगा यह तीक होगा इसके लिए मैंने आपको बहुत दन्यवाद है यहां से मन से तो मैं डबू नेगी सरकावी धन्यवाद देता हूं जो उन्होंने लोगों का एशास कराया कि हाँ यह आप साधना गूर जा सकते हैं केवल इसको वैवसाइक रूप न दें जो आज के परिदिक्स में हो रहा है क सारे जो है स्वड़ा सा सीख के और जो है योग सेंटर खो लिए कोई वीवासा सेंटर खोल लिया है कोई कह रहा है मैंने रूला दिया उसके आज उनसे जो है दज बीजार रुपे ले लिए यह योग नहीं है और मैं अपनी कुर्पती महोद्या को इसलिए धन्यवाद और हमाई वासुपांडे सर भी साथ ही सा जुड़े रहे और अभी कुछ आवस्ते कार छोड़ की भी आए इंको लाइबरी भी कुछ थे उसके लिए सारागो धन्यवाद और जिन लोगों ने इस प्रोग्राम को 15 दिन अपना समय निकाला है उनका निश्य तोर से लाव हु क्योंकि आपके अनभूस हमने सीखा है और भविश्मी हम सुधार करेंगे और तेंजिन जी आपका तो भाई सभी ने धन्यवाद दे दिया तो मैं यहां से आपको फिर मैं पुना धन्यवाद देता हूं अच्छा काम कराईए आगे भी करते रहे और बाकि हमारे जितने करम अच्छा है तो कि पर भविश्मी ध्यान दे मैं यह कहना चाहूंगा है यहां से इसके लिए धन्यवाद आप सभी का धन्यवाद तन्यवाद सर इसके बाद अब एक गुरूप फोटू सेक्षिन होगा योग